जुड़ रहे हैं Ravi Shankar जी, बहुत स्वागत है आपका, क्योंकि पहली बार हो रहा है कि इस पूरे विवाद के बीचों बीच आप अपनी प्रतिक्रिया देने के लिए सामने आ रहे हैं। सबसे पहले मैं चाहती हूं कि हमारे दर्शक इस बात को समझने से शुरुआत करें इस बातचीत की कि सरकार की मंशा इसके पीछे क्या है, क्यों इतना, इतनी उठापटक, इतना खींचतान मचा हुआ है।
क्योंकि आपका चैनल बहुत विस्तार से देखा जाता है तो मुझे कृपया करके थोड़ा वक्त दीजिए, मैं संक्षेप में ये विषय को आपके दर्शकों के लिए रखना चाहता हूं। भारत में लगभग 130 करोड़ फेसबुक, आपके व्हाट्सएप, ट्विटर, लिंक्डइन, इसके लोग यूज करते हैं। स्वागत है, वो इसका उपयोग करें, वो शक्तिशाली भी बने, वो सवाल पूछें, सरकार की आलोचना करें, हम इन सबों का पूरा सम्मान करते हैं। और ये विदेशी कंपनियां भारत में मुनाफा कमाएं, हमें कोई आपत्ति नहीं है। विषय Social Media कंपनी के उपयोग का नहीं है, विषय इसके दुरुपयोग का है। और जब दुरुपयोग होता है तो वे व्यक्ति क्या करे? क्या सच्चाई नहीं है कि कई बार माताएं मुझसे शिकायत करती कि उनकी बिटिया किसी के प्रेम में फंस गई थी, अब उसका एक्स बॉयफ्रेंड वो सारे कॉम्प्रोमाइजिंग फोटोग्राफ को वायरल कर रहा है। किसी महिला की मॉर्फ फोटो दिखाई जाती है, किसी को डिफेम करते हैं, कोई नया उद्योग खोलता है तो उसके प्रतिद्वंदी शुरू से ही इतना कैंपेन चलाते हैं Social Media पर कि वो संपादक, पत्रकार, उद्योगपति, अब जजेस भी। तो इसका, इसकी शिकायत का क्या केंद्र होगा? स्वयं Supreme Court ने प्रांजुला केस में कहा था कि रेप इत्यादि पर एक सख्त कानून बनना चाहिए Social Media पर दिखाने के लिए। अभी मेरे पास ये फेसबुक का केस है सितंबर 2019 का, जिसमें Supreme Court ने यही कहा कि जो ओरिजिन होता है कोई खुराफाती मैसेज का जिससे समस्या होती है, उसके जानने का अधिकार है, सरकार को रेगुलेशन बनाना चाहिए। संसद में चर्चा हुई थी, मैंने स्वयं संसद को फेक न्यूज पर कंफर्म किया था। आजकल आपके चैनल क्या सभी चैनल फेक न्यूज की खोज करते हैं कि ये वायरल है, सही है या गलत है। संसद की अनुशंसा, Supreme Court की अनुशंसा, व्यापक विमर्श के बाद हमने इसको लाया। 25 फरवरी को 3 महीने का वक्त दिया। हम क्या चाहते हैं? आप एक भारत में ग्रीवांस रिड्रेसल ऑफिसर बनाइए, शिकायत का केंद्र का पदाधिकारी, जहां पीड़ित लोग शिकायत कर सकें। एक आप कंप्लायंस ऑफिसर बनाइए, एक आप नोडल ऑफिसर बनाइए। और दूसरा, व्हाट्सएप से क्या आग्रह है, इसको बहुत ठीक से समझिए। ऑर्डिनरी व्हाट्सएप के यूजर को कोई शिकायत नहीं, वो आराम से काम करें। हम उन्हीं मैसेज का ओरिजिन चाहते हैं जिसके मैसेज के सर्कुलेट होने के कारण हिंसा होती है, सांप्रदायिक दंगा होता है, आतंकवाद की घटना बढ़ती है, या कोई बलात्कार की घटना या बच्चों के साथ सेक्सुअल एब्यूज की घटना को आप वायरल करते हैं। ऐसे में आपको बताना पड़ेगा यह खुराफात किसने शुरू किया।
वो बता। और देखिए, हम कोई मैसेज नहीं जानना चाहते हैं, उनका मैसेज तो ऑलरेडी वायरल है। आप तो इतने अनुभवी पत्रकार हैं, आपको पता है कि दिल्ली के सीए के समय दंगों में बहुत से व्हाट्सएप मैसेज पाकिस्तान से आए थे, तो हिंदुस्तान में उसको किसने शुरुआत किया? यही तो कुल मिला के मामला है। तो इसमें दिक्कत क्या है? ये तो इन लोगों को खुद करना चाहिए जो सैकड़ों करोड़ कमाते हैं।
नहीं Ravi Shankar जी, लेकिन व्हाट्सएप की तरफ से यह कहा गया है कि इसके लिए इंक्रिप्शन को तोड़ना होगा और जैसे ही इंक्रिप्शन टूटा यानी कि सबके जो निजी मैसेजेस हैं उसको व्हाट्सएप को उसका बैकअप रखना पड़ेगा, अपने पास रखना पड़ेगा और सीधे तौर पर इसका मतलब हो जाएगा कि उनका, उनकी जो निजता है वो अब निजी रही नहीं गई।
मैं आपका इस उत्तर आपको अभी देता हूं, लेकिन पहले एक मुझे सवाल पूछना है। अमेरिका के राष्ट्रपति, ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री, इंग्लैंड के प्रधानमंत्री, कनाडा के प्रधानमंत्री जब संयुक्त रूप से आपसे आग्रह करते हैं तो वहां तो आप दे रहे हैं कि नहीं दे रहे हैं? अमेरिका की एफबीआई जब आपसे मांगती है कि हमें इन आतंकवादियों का मैसेजेस बताओ तो आप देते हैं कि नहीं देते? सिर्फ भारत में ही आपको समस्या है। अरे टेक्नोलॉजी तो सबका उत्तर है। और फिर कहूंगा श्वेता जी, आप इस महकमे को फॉलो करती हैं तो आप हमें यह बताइए कि अभी जो व्हाट्सएप की नई प्राइवेसी पॉलिसी आई है, जिसको लेकर कोर्ट में बहस भी चल रही है, हमने भी नोटिस किया, उन्होंने कहा है कि अभी हम इसको रोकेंगे जब तक डेटा प्रोटेक्शन लॉ नहीं आता है। उसमें क्या कहा हुआ है कि व्हाट्सएप अपने यूजर्स का डेटा फेसबुक और बिजनेस एंटिटी के साथ साझा करेगा। तो उस समय इंक्रिप्शन का सवाल नहीं है क्या? आप मुझे ये बताइए, जब फेसबुक ने कैम्ब्रिज एनालिटिका को लगभग पांच लाख भारतीयों का डेटा दे दिया था तो उसमें इंक्रिप्शन की समस्या नहीं थी क्या? ये टेक्नोलॉजी की समस्या है, टेक्नोलॉजी के द्वारा सुधर जाएगी। फिर मैं रिपीट करता हूं, आम व्हाट्सएप के यूजर्स बिल्कुल मस्त रहें, वो सुरक्षित है, उनकी कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। यह सिर्फ और सिर्फ उसी मैसेज के बारे में है जो पब्लिकली सर्कुलेटेड है, जिसके कारण दंगा होता है, हिंसा होती है, आतंकवाद बढ़ता है, भारत की सुरक्षा पर खतरा होता है, अथवा बलात्कार, नग्न महिला या बच्चों के यौन शोषण की बात को आप वायरल करते हैं। तो खुराफात किसने शुरू की यह बताइए। ये तो आपका कानून के प्रति स्वयं का सम्मान होना चाहिए ना।
तो आपके हिसाब से भारत के लिए अलग उनके नियम है, दूसरे देशों के लिए अलग, लेकिन फिर क्यों वो, क्यों वो भारत के साथ ऐसा पक्षपात करना चाह रहे हैं? ये चीजें हो ही क्यों रही हैं?
आपने बहुत ही अच्छा सवाल किया है। तो आप देश के कानून मंत्री और देश के IT मंत्री से बात कर रही हैं, संचार मंत्री से। तो श्वेता जी, बहुत मैं विनम्रता से कहना चाहता हूं इन सारी Social Media कंपनियों को, भारत की डिजिटल संप्रभुता के साथ कोई समझौता नहीं किया जाएगा।
कोई समझौता नहीं किया जाएगा। अगर भारत में आपको व्यापार करना है, आप प्रॉफिट मेकिंग कंपनी अमेरिका की, स्वागत है, व्यापार करिए, करोड़ों अरबों कमाइए, लेकिन भारत के कानून और भारत के संविधान का आपको पालन करना पड़ेगा। यह बात बहुत विनम्रता से लेकिन सख्ती से मैं बता रहा हूं, और इसके लिए हम कार्रवाई कर रहे हैं। और फिर सरकार का इसमें कोई हस्तक्षेप नहीं है, ये तो हम भारत के Social Media के यूजर्स को मजबूत कर रहे हैं कि भैया तुमको शिकायत है तो तुमको शिकायत के निवारण का जगह मिलना चाहिए। आज ये कहते हैं अमेरिका में जवाब दीजिए, अमेरिका में कंप्लेन करिए, कमाल है, आप यहां से अरबों कमाएंगे भारत के यूजर्स से, लेकिन उनके शिकायत का कोई आप प्लेटफॉर्म नहीं देंगे जहां वो शिकायत कर सके। एक विक्षिप्त मां अपनी बेटी की इज्जत की दुहाई देके जाए, कोई महिला जिसकी मॉफ्ट इमेज लगाई गई है, कोई व्यक्ति जिसको डिफेम किया जा रहा है, कोई संपादक पत्रकार जिसके खिलाफ अनावश्यक अपशब्द कहे जा रहे हैं। अब आपने दूसरी बात कही तो मैं आपको एक बात और बता दूं, और ये जानना बहुत जरूरी है। आप लद्दाख को बहुत कवर करती हैं, आपको याद होगा ट्विटर ने एक बार लद्दाख के पार्ट के मैप को चीन का बताया था, जब उन्होंने बहुत प्रोटेस्ट किया तो बहुत मुश्किल से निकाला। ये सिंगापुर के वेरिएंट को जब कहा गया तो वहां प्रोटेस्ट किया गया तो आपने फट से हटा दिया, लेकिन भारत के कोविड दुर्भाग्यपूर्ण है तो आप उसको इंडिया वेरिएंट अपने प्लेटफॉर्म पर चलाते हैं। क्यों चलाते हैं आप? जवाब दीजिए इसका। याद करिए जब फार्मर्स का प्रोटेस्ट था तो जब लाल किले पर कुछ शरारती और आतंकवादी प्रोत्साहित करने वाले ताकतों ने हमला किया तो आपने कहा यह तो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है, बोलने का अधिकार है। लेकिन जब वॉशिंगटन के कैपिटल हिल पर लोगों ने हमला किया तो आपने सबके ट्विटर अकाउंट बंद कर दिए, उस समय के राष्ट्रपति का भी बंद कर दिया। अच्छा किया। तो भारत के साथ यह दोहरा मानदंड क्यों? यही मेरे सवाल, ये दोहरा मानदंड नहीं चलेगा। आप अमेरिकी सीनेट के सामने पेश हो जाते हैं, चाहे जुकरबर्ग हो या बाकी हो। आप ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन्स के सामने हो जाते हैं। जब भारत की संसद की कमेटी बनाती है तो आप नानुकुर करते हैं। तो मुझे कहना पड़ा भारत की संसद भी उतनी ही महत्वपूर्ण है जितना अमेरिकी कांग्रेस है। तो ये इनको समझना पड़ेगा। अभी आप देखिए वैक्सीन के लिए हम सब काम कर रहे हैं, आप वैक्सीन हेजिटेंसी के कई ट्वीट्स को आप करते हैं वायरल, क्यों करते हैं? ये आप खुद क्यों नहीं सोचते? और एक तरफ आप कहते हैं कि अभिव्यक्ति की आजादी, और दूसरा आपने एक कानून बना दिया है किसका ट्विटर अकाउंट हम ब्लॉक करेंगे और किसका नहीं करेंगे ये हम ही तय करेंगे। ये ठीक है क्या?
Ravi Shankar जी, देश हित की बात एक तरफ है और देश हित के हिसाब से यह जरूरी है, हाँ होना चाहिए यहां पर अवसर, क्योंकि जो भारत के जो इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं उन्हें वाकई बहुत मेहनत करनी पड़ती है, बहुत मुश्किलें होती हैं कि इस तरह से Social Media से या ईमेल्स के जरिए उन्हें पूरा मेल ट्रेल मिल सके, सोर्स मिल सके।
ये है बड़े सवाल।
लेकिन यहां पर एक चीज है जो आज के विमर्श से सामने आती है, और खासकर जिस तरीके से ये भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस की लड़ाई के बीच ट्विटर का किरदार आ जाता है, मैनिपुलेटेड मीडिया, भारतीय जनता पार्टी के कुछ नेताओं के ट्वीट के साथ इस शब्द का इस्तेमाल, उन ट्वीट्स के साथ जहां पर कांग्रेस के टूल किट की बात की जाती है। और इसीलिए विमर्श में यह सवाल उठ जाता है कि कहीं यह सरकार की तरफ से बैकडोर सेंसरिंग तो नहीं है।
देखिए, पहले मैं आपको बता दूं श्वेता जी, 25 फरवरी को यह गाइडलाइन गजट में प्रभावी हो गए थे। उसी में कहा गया था कि जो सिग्निफिकेंट Social Media प्लेटफॉर्म है, जो बड़े हैं 50 लाख से ऊपर यूजर बेस के, उनके लिए हम 3 महीना का विंडो देते हैं। उनको मालूम था कि 26 से ये प्रभावी हो गया, 25 की रात में मई में खत्म हो गया। उस समय न टूल किट था, न कांग्रेस थी, न भाजपा था। इसलिए यह कहने का कोई मतलब नहीं है। और बहुत लोगों ने पालन कर भी दिया, आपको बताना चाहता हूं मैं। या कुछ लोगों ने कहा कि हम इसको जल्दी करने जा रहे हैं एक, एक आध दो दिन में। अब जो टूल किट की बात है, इस पर क्योंकि मैं देश का कानून मंत्री हूं, मुझे ज्यादा नहीं बोलना चाहिए, मामला पुलिस के इन्वेस्टिगेशन में है। लेकिन भारत का कानून श्वेता जी यह भी कहता है कि अगर कोई पुलिस के सामने मामला है तो उसके अनुसंधान में सबको मदद करना चाहिए, कोई भी हो, संस्था हो या व्यक्ति हो। आप मदद क्यों नहीं करेंगे? अगर आपके पास कुछ मटेरियल है जिसमें आपने पाया कि यह मैनिपुलेटेड है, तो उसको आप शेयर करिए पुलिस के पास। और पुलिस कोई उनको गिरफ्तार करने नहीं गई थी, समन देने गई थी, क्योंकि बुलाने पर वो नहीं आए थे। अब कांग्रेस पार्टी ने जाकर के कहीं और एफआईआर भी फाइल किया छत्तीसगढ़ में, अब उनको घबराहट हो रही है, यहां इन्वेस्टिगेशन हो रहा है, तो उनसे सवाल पूछे जाएंगे। अब इस पर मुझे कुछ नहीं कहना है, लेकिन बड़ा सवाल इससे एक और निकलता है, वो मैं आपके सामने आपके दर्शकों के विचारार्थ रख रहा हूं। यह सभी प्लेटफॉर्म है, इस पर कोई भी व्यक्ति अपनी अभिव्यक्ति की बात कह सकता है। हां, अगर कोई आतंकवाद का प्रमोशन है, कोई महिला की डिग्निटी का कॉम्प्रोमाइज है, तो इसमें वो कार्रवाई कर दे, करना भी चाहिए। लेकिन कोई किसी की आलोचना कर रहा है या कोई किसी की आलोचना का जवाब दे रहा है, तो आप तय करेंगे कि किस अकाउंट को चलने दिया जाए, किसको बंद किया जाए। और फिर एक और बड़े सवाल है, आप अगर मैनिपुलेटेड की बात करते हैं तो आपको तो सीधा पुलिस का इन्वेस्टिगेशन तो यही हो रहा था ना।
इससे अधिक और मैं कुछ नहीं कहना चाहूंगा। आप जब प्लेटफॉर्म हैं तो आप संपादक बनते हैं, आप प्रकाशक बनते हैं, आप न्यूज़पेपर बनते हैं, तब तो जो एग्जम्पशन है आपको इंटरमीडिएरी का सेक्शन 79 में कि आपके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं होगी अगर आपके प्लेटफॉर्म पर किसी प्रकार की बात होती है तो। तो दोनों कैसे चलेगा श्वेता जी?
पर Ravi Shankar जी, आपको लग रहा है कि आपको लग रहा है कि ट्विटर जो है वो जो बाकी विपक्षी पार्टियां हैं उनके इशारे पर काम कर रही है या उनके लिए काम कर रही है, जिनका, जिनकी मौजूदगी एक तरह से हम केंद्र में देखें तो न के बराबर है, ट्विटर ऐसा क्यों करेगा?
या तो आप संपादक बनिए। <laughs> नहीं, मेरा जवाब दूसरा है उसका। कुछ लोग जो ट्विटर से अपनी पॉलिटिक्स करते हैं, फिर रिपीट कर रहा हूं, कुछ लोग जो ट्विटर से ही अपनी पॉलिटिक्स करते हैं वो आजकल ट्विटर की पॉलिटिक्स कर रहे हैं। उनको मुबारक है। जमीन की पॉलिटिक्स करें, जमीन से जुड़ना सीखें। हाँ, और यही बात मैं कहूंगा, ये सारे प्लेटफॉर्म हैं, ये आए, अपना काम करें, जनता को अवसर दें, अच्छा काम किया है, खूब मुनाफा कमाएं, हमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन हमें आजादी और बोलने की आजादी की नसीहत नहीं दें। भारत एक बड़ा देश है, लोकतांत्रिक देश है, यहां इंस्टीट्यूशंस हैं, यहां मीडिया है, आपके तरह तल्ख सवाल पूछने वाले प्रसिद्ध पत्रकार लोग हैं, अच्छी बात है, जुडिशरी है, Supreme Court है, और इसके ऊपर देश की जनता है, किसी को भी हरा सकती है चुनाव में। अब राहुल गांधी जी की पार्टी को अगर चुनाव में सफलता नहीं मिलती तो क्या उसकी खीस वो ट्विटर से निकालेंगे क्या? अगर ये उनकी राजनीति है तो चलने दीजिए। मैं बोलना नहीं चाह रहा था। आज क्या बदतमीजी किया है उन्होंने श्वेता जी, कोविड को मोविड कहा है। याद करिए, भारत के कोविड का एक नाम है जो डब्ल्यू हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने दिया है। क्या राहुल गांधी अपनी हताशा में इतना नीचे गिर जाएंगे कि जब पूरे देश को कोविड की लड़ाई में एक साथ बोलना चाहिए तो क्या-क्या कह रहे हैं? तो आज मैं आपके चैनल पर उनके कांग्रेस के प्रदेशों में क्या हो रहा है, क्या राजस्थान और छत्तीसगढ़ में, वो खोलना शुरू करूं क्या मैं? ये मुझे बहुत पीड़ा होती है कि एक व्यक्ति जो इतने बड़े खानदान से है, जिसके कारण वो है जहां वो है, उनका स्तर ये हो गया है। इससे अधिक और मुझे कुछ नहीं बोलना।
Ravi Shankar जी, कपिल सिब्बल ने आज IT ministry से ही सवाल पूछा। उन्होंने लिखा कि how can you say Twitter's action dilutes the credibility of Twitter as a neutral and unbiased platform before the investigation is over. यानी जिस चीज के लिए ट्विटर पर उंगली उठा रहे हैं कि बिना इन्वेस्टिगेशन के कैसे वो मैनिपुलेटेड मीडिया कह सकता है, वैसे पहले ट्विटर पर इस तरह से आरोप कैसे लगाए जा सकते हैं कि वो बायस्ड है? आप जवाब देना चाहेंगे इस आरोप का?
अब देखिए, आपको उनको यहां नहीं लेना चाहिए था, अब आपने पूछ ही लिया है तो कपिल सिब्बल सीनियर एडवोकेट और कपिल सिब्बल देश के पूर्व आईटी मंत्री का यह कमेंट नहीं है, यह कपिल सिब्बल कांग्रेस के नेता का कमेंट है। इससे अधिक मुझे कुछ नहीं कहना है। मैं फिर रिपीट करूंगा श्वेता जी, भारत की डिजिटल संप्रभुता पर कोई समझौता नहीं होगा। ईस्ट इंडिया कंपनी का जमाना चला गया जिनका मोटो था कि मुनाफा तो भारत से कमाएंगे, कानून इंग्लैंड का लगेगा। इससे अधिक मुझे कुछ नहीं कहना है। रिपीट करता हूं, आप आइए, आपका स्वागत है। अपने यूजर्स को अपने सवाल उठाने दीजिए, वो हमसे भी पूछें, मोदी जी से पूछें, खूब सवाल करें, आलोचना करें, सबों की आलोचना करें, कोई दिक्कत नहीं है कि भारत का संविधान है, लेकिन भारत का कानून और भारत के संविधान का पालन आपको करना पड़ेगा। आप ये नहीं कहेंगे कि हम सिर्फ अमेरिका के कानून से गाइडेड होंगे या सिर्फ हम अपने कानून से गाइडेड होंगे।
अगर इंटिमिडेशन की बात वो करते हैं कि हमें डराया जा रहा है, दिल्ली पुलिस का उनके दफ्तर पर पहुंचना, और एक तरह से अगर हम देखें तो सारी की सारी ये, चाहे व्हाट्सएप हो, चाहे ट्विटर हो, गूगल, फेसबुक, सब इस तरह का रुख वो कैसे हिंदुस्तान की धरती पर रहकर ही, लेकिन वो कड़ाई से खड़े हैं कि नहीं हम तो बदलाव नहीं करना चाहते हैं, या बदलाव करेंगे तो हमें छह महीने का समय दे दीजिए, या हम कोर्ट में जाना चाहते हैं। क्या ये अहम का टकराव भी हो गया है? क्या सरकार अपनी तरफ से इसे एक ईगो इशू बना रही है कि हमारे कुछ नेताओं के साथ कैसे ट्विटर ने ऐसा पक्षपात कर दिया?
पहले मैं आपको एक बात बता दूं, अच्छा कि आपने सवाल पूछा। हमने तीन महीने का उनको वक्त दिया था। कुछ ने कहा था कि हमको तीन चार पांच महीने समय और दीजिए, कोई विस्तार से कारण नहीं दिया था। अभी मैं फिर कहता हूं, आप अहम की बात को अलग करिए, कोई अहम का सवाल नहीं है, लेकिन आपके सवाल के जवाब में मेरा एक सीधा उत्तर है। एक ग्रीवांस रिड्रेसल ऑफिसर, शिकायतकर्ता पदाधिकारी को अपॉइंट करने में क्या यूपीएससी की परीक्षा करानी पड़ती है क्या, आईएएस की तरह? एक नोडल ऑफिसर और एक कंप्लायंस ऑफिसर को नियुक्त करने में कोई दिक्कत होती है क्या आपको? क्या मतलब है इसका? कोई कारण भी तो होना चाहिए। आप अपने एक पदाधिकारी को बना दीजिए कि हमने इनको अंतरिम शिकायतकर्ता बना दिया, इसका ये नेम है, इसका एक टेलीफोन है, आपको चाहे शिकायत करिए। श्वेता, फिर कहता हूं, शिकायत करिए तो नहीं, यहां नहीं, अमेरिका में बात करिए, हमारा कोई पावर नहीं है। भारत के यूजर्स के साथ यह व्यवहार उचित नहीं है, और अगर है तो देश का आईटी मंत्री सख्त बोलेगा। स्पष्ट बता दूं आपको, भारतीयों के अधिकारों की मुझे उतनी ही चिंता है।
फिर दूसरी बात कहूंगा, व्हाट्सएप कोर्ट गए हैं, कोर्ट की बात हम कोर्ट में करेंगे, उस पर नहीं बोलना है। लेकिन फिर रिपीट करूंगा, आप जब अपने फेसबुक के डेटा को शेयर करेंगे फेसबुक के एक बिजनेस इंटरेस्ट में, तब तो कोई प्राइवेसी का विषय नहीं आता। अमेरिका, इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा में वहां की एजेंसी आपसे पूछेंगी तो आप फट से दे देंगे। सारे सवाल भारत के लिए हैं क्या? और आपने सही कहा, अनुसंधान की एजेंसी जब खोज करती है तो बहुत जल्दी से विषय निकलते हैं। ये मैं जानता हूं कि दिल्ली के हाल के राइट में काफी लोग इसीलिए पकड़ाए कि उनका डिजिटल फॉरेंसिक एविडेंस बहुत सख्त था। तो ये तो इनका दायित्व है कि कानून के संबंध में वो मदद करें। ये मैं आप उनसे आग्रह भी करूंगा कि ये आपका दायित्व है, इस बात को आप समझें और कृपया करके भारत की डिजिटल संप्रभुता, संप्रभुता को हल्के में न लें। ये बात मैं बहुत विनम्रता से कहना चाहता हूं।
Ravi Shankar जी, Twitter ने अपनी तरफ से यह कहा है और बार-बार कहा है कि सरकार की तरफ से उन्हें कहा गया है समय-समय पर कि किस तरीके से सरकार की तरफ, सरकार के बारे में जो क्रिटिकल है ट्वीट्स उन्हें हटाया जाए और उसने उनमें से कई पर एक्ट भी किया है। आप अगर Twitter पर बायस का आरोप लगाते हैं तो इसके साथ ही अप्रैल में जब पचास लगभग ट्वीट्स को ब्लॉक करने के लिए आपकी तरफ से कहा गया था Twitter को, तो उन ट्वीट्स को ब्लॉक किया गया था, जिसमें कांग्रेस के भी कई बड़े नामों, कई बड़े नेताओं के ट्वीट्स को ब्लॉक किया गया था, जैसे पवन खेड़ा थे या फिर तेलंगाना से जो कांग्रेस के एमपी हैं वो थे। तो ये सारी चीजें एक तरफ हो रही हैं, दूसरी तरफ आपका आरोप है, तो इसमें लोग थोड़ा कंफ्यूज भी हो रहे हैं कि ये मामला चल क्या रहा है।
मैं आपको इसका उत्तर देता हूं। उस समय क्या हुआ था, देखिए एक बहुत पीड़ा की बात है, विशेष रूप से कांग्रेस पार्टी के लोग जिस तरीके का क्रिटिकल समय में वो ट्वीट करते हैं, ये सारा विषय कब हो रहा था? जब किसानों के आंदोलन को लेकर मामला चल रहा था गंभीर। याद है आपको लाल किले घटना हुई थी। हैशटैग मोदी क्या था मुझे बताइए तो आप, किसके द्वारा प्रायोजित किया गया था कि मोदी के द्वारा किसानों के मर्डर की कोशिश की जा रही है? वहां भी एक आया था ना विदेश से टूल किट, याद होगा आपको, आप लोगों ने बहुत कवर किया था।
जी।
उसमें क्या कहा गया था कि ऐसे करो वैसे करो ये करो, विदेशी मीडिया के पास जाओ। आप सार्थक आलोचना करिए ना, वो तो उनके नेता ही करते रहते हैं। सार्थक क्या, स्तरहीन आलोचना करते हैं। आज मैंने उसका संकेत दे दिया आपको। तो आप कुछ जब नॉर्म्स के माध्यम से आप हिंसा को पनपाएंगे, बढ़ाएंगे, तो सरकार कार्रवाई करेगी कि नहीं करेगी, करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? एक बात तो यह हो गई। अब मैंने आपसे फिर पूछा, अगर Twitter की इतनी समझदारी है तो लद्दाख को चीन का अंग क्यों बताया आपने मैप में? किसकी कार्रवाई थी एक? दूसरा मैंने बताया आपको, बाकी कई किसान आंदोलन की बात मैंने बताई आपको, मैंने बाकी अमेरिकन कांग्रेस के बारे में उनके दोहरे मानदंड बताए और दर्जनों है। मैं इस पर आज Twitter बेस्ड आप इस बहस को मत बनाइए, लेकिन मैं आपसे एक फिर बड़ी बात कहना चाहता हूं।
और बड़ी बात क्या है, आप प्लेटफॉर्म हैं कि आप रेगुलेटर हैं। आज मैं आपके लिए श्वेता जी एक बहुत ही संवेदनशील विषय को उठाना चाहता हूं। यह बहस आगे बढ़ेगी। इन लोगों ने बहुत से फैक्ट चेकर रखे हुए हैं, मतलब कोई ट्वीट करता है तो उसमें सही है गलत, ये फैक्ट चेकर ट्वीट करते हैं, चेक करते हैं। ये फैक्ट चेकर कौन है, न उनका नाम सार्वजनिक है, उनको कैसे अपॉइंट किया गया, न इसकी जानकारी है। भारत के 130 करोड़ प्लस लोगों के विचारों के प्रतिपादन का रेगुलेशन करने का अधिकार दिया है। जो मुझे जानकारी मिली है, मैं और प्राप्त कर रहा हूं, इसमें कुछ लोग ऐसे फैक्ट चेकर हैं जिनका एक ही एजेंडा है, हेट मोदी, मोदी जी से घृणा करो, आलोचना नहीं, घृणा करो। और कुछ लोगों में ऐसे लोगों के इन्वेस्टमेंट लगे हुए हैं जिनका काम ही है भारत टूटे। तो आप इसको देखने का काम नहीं है क्या? 130 करोड़ के देश में आपको कुछ न्यूट्रल ऑब्जेक्टिव फैक्ट चेकर नहीं मिलते हैं क्या? ये सवाल उठेंगे और उठने चाहिए भी। यह है अकाउंटेबिलिटी। हम आप कैसे काम करते हैं यह आपका अधिकार है, लेकिन आप क्या करते हैं यह देश के सामने आना जाना चाहिए। इसीलिए कल जो आपने देखा होगा, मेरा बहुत कड़ा स्टेटमेंट था, वो मुझे क्यों कहना पड़ा कि एक अमेरिका में बैठी हुई प्रॉफिट कमाने वाली प्राइवेट कंपनी हमें लोकतंत्र की नसीहत दे रही है, हाँ, बोलने के अधिकार के बारे में बोल रही है, ये स्वीकार्य नहीं है। इसलिए हमने कहा आप कानून का पालन करिए स्ट्रेट अवे जो आपसे कहा गया है। और फिर मैं पूछता हूं, इसके लिए कानून की जरूरत है क्या श्वेता जी? आप एक ग्रीवांस ऑफिसर बना दीजिए जहां कोई पीड़ित आदमी जा सके, मां जा सके, महिला जा सके, पुलिसकर्मी जा सके, आम आदमी जा सके, संपादक पत्रकार जा सके। इसमें क्या दिक्कत है? क्या आप 15 डेज में बताइए कि आपने उनके शिकायत का निष्पादन किया या नहीं किया? एक नोडल ऑफिसर रखिए कि कोई पुलिस इन्वेस्टिगेशन, भैया हमारी मदद करो, हमें इस आतंकवादी के बारे में जानकारी प्राप्त करनी है, मदद करो। आप बाहर में करते हैं, हिंदुस्तान में क्यों नहीं करिएगा? ये सारी चीजों को करने के लिए क्या हमें कानून बनाना पड़ेगा? और कानून बनाएंगे तो उसके अनुपालन में आप इस तरह की बड़ी-बड़ी बात करेंगे। This is not acceptable Shweta ji, फिर कहूंगा
Ravi Shankar ji, एक, एक होती है आलोचना, एक अब वो स्तरहीन है कि नहीं, वो सही है कि नहीं, ये कौन तय करे? और दूसरा, फैक्ट चेकर क्या वही न्यूट्रल होगा जो आपके पक्ष में फैक्ट्स को चेक करेगा?
जी नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। लेकिन वो फैक्ट चेकर न्यूट्रल नहीं हो सकता जिसका पब्लिक प्रोफाइल है टू हेट मोदी, जो कैंपेन चलाते हैं। मेरी बात समझ रही हैं आप? हाँ, इसका मतलब एजेंडा आपने फिक्स कर दिया है।
बात मेरी समझ रही नहीं समझ रही आप? एजेंडा आपने फिक्स कर दिया है। चलिए वो अगला अलग विषय तो आपने पूछा तो मैंने बता दिया आपसे। हम बिल्कुल आलोचना का स्वागत करते हैं। और श्वेता जी हमारे प्रधानमंत्री वो आज से, वो तो 2001 से ही आलोचना का शिकायत बन रहे हैं, भारत ही नहीं दुनिया भर में। कुछ गंभीर वामपंथी विचारों से प्रभावित लोग का काम ही था, दुनिया में कैंपेन चलाए लोगों ने। अब दिक्कत है कि भारत के लोग उनको बार बार जाते हैं तो हम क्या कर सकते हैं। तो इसीलिए मैं फिर कहता हूं कि ये Social Media कंपनी को यह समझने की जरूरत है कि भारत का एक बहुत बड़ा वर्ग दूसरा भी सोचता है, और अगर आप सिर्फ एक ही सोच को नियमित करेंगे, आप इसको, इसके अकाउंट को कैंसिल करेंगे, उसकी कोई सुनवाई नहीं करेंगे और ऊपर से लोकतंत्र का लेक्चर हमें देंगे और भारतीय कानूनों का पालन नहीं करेंगे, this cannot go Shweta ji, very clear.
बहुत धन्यवाद Ravi Shankar जी हमसे बातचीत करने के लिए।